मैं आपके सामने एक बड़ा ही आसान सा मजेदार एग्जांपल समझाता हूं, ठीक है। आप भी क्या याद रखोगे सर ने क्या मस्त एग्जांपल लिया था। तो लो दोस्तों, मैंने कहा आप बच्चे मुझे बताओ, क्या आपको रोटी बनानी आती है, या आपने कभी रोटी बनाई है, या कभी आपने रोटी बनते हुए तो देखी होगी ना? अगर चलो बनाई नहीं है, नहीं आती, तो बनते हुए तो देखी होगी ना। आपके घर पे पेरेंट्स हैं या मदर हैं, फादर हैं, जो भी है, आपकी बड़ी सिस्टर, जो भी जो भी लोग हैं, बड़े भाई हैं, जो भी हैं, तो बेटा सबको रोटी बनानी आती होगी। मैं तो मान के चलता हूं, मैं आपको बताता हूं, मेरे को भी आती है। हाँ, मैं भी रोटी बनाता हूं, गोल गोल रोटी बनती है बिल्कुल मेरी भी। कहीं आप सोचो कि नहीं सर को नहीं आती, भाई मेरे को भी आती है, ठीक है। तो चलो मैं आपको आज रोटी बनाने का प्रोसेस एक बार फटाफट से याद दिलाता हूं। मैंने कहा कैसे होता है।
तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इंफॉर्मेशन हमारी अनअकैडमी से रिलेटेड बता दो सर, कोई टेंशन नहीं है, है ना? हाँ सर, इतना तो अपन बात कर सकते हैं। तो बेटा अनअकैडमी पर हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं हमारा सक्षम बैच। अगेन ये बैच है बेटा G2 के लिए। नाउ हमने पहले आपको G1 का बताया था, ये G2 का बैच है बेटा। ये G2 का बैच है with a aim for November 21 and May 22 attempt students. तो जिन भी बच्चों का नवंबर 21 में एग्जाम है या मई 22 में है, वो बच्चे इस बैच का पार्ट बन सकते हैं। ये बैच स्टार्ट हो रहा है बेटा 23 जून 2021। तो जल्दी जल्दी से आप इस बैच में एनरोल कर लीजिए। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। साथ साथ बच्चों इसके अंदर आपके रजत जैन सर पढ़ाएंगे EISSM, Ankit sir will take audit, Rahul Malkan will say sir will take advanced accounts, और मैं आपका दोस्त पढ़ाऊंगा FM एंड इको का पूरा का पूरा पेपर। बेटा ये पेपर में हम आपके साथ सारे कॉन्सेप्ट, सारे practical question, past year, MTP, RTP, study module सब कवर करेंगे, बहुत ही बढ़िया तरीके से करेंगे। बेटा ये आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा अपना नवंबर या मई एग्जाम को क्रैक करने के लिए। तो आप जून में हमारे साथ करेंगे, आप हमारे साथ सितंबर तक इस बैच को कंप्लीट करेंगे, अक्टूबर में अपनी रिवीजन करेंगे और नवंबर में आप अपने पेपर देकर आप अपने रिजल्ट को एकदम फ्रीज कर लेंगे मस्त तरीके से। इसके लिए बेटा आपको सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आप बेटा अपना प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, जो 6 मंथ का है, 12 का है, 24 का है। ये लेने के लिए आप रेफरल कोड यूज करिए CA Sunil. जैसे ही आप ये वाला रेफरल कोड यूज करेंगे, you will get 10% discount on the prices available here. साथ साथ अभी स्कीम चल रही है 12 मंथ्स पर 2 मंथ्स का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन फ्री है, या फिर आप हमारे साथ बेटा आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं जो अगेन 6 मंथ, 12 मंथ, 24 मंथ्स का अवेलेबल है एट these price. Iconic में बेटा बड़े सारे एक्स्ट्रा बेनिफिट्स हैं, आपको बुक्स मिलती हैं, सबसे इंपॉर्टेंट आपको आपके जो पास्ट रैंक होल्डर्स है बेटा उनके साथ इंटरेक्शन या वो आपके मेंटोर बनते हैं जो आपको टाइम टू टाइम गाइड करते रहते हैं। इसके अलावा अदर बेनिफिट्स लाइक इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स के साथ सेशंस होंगे, बुक्स होगी, पर्सनल कोच है, आपकी लर्निंग प्रोग्रेस ट्रैकर होगा, अलग से चैनल होगा जहां पर आप अपने डाउट्स, अपनी सारी बातें डिस्कस कर सकते हो। ये सारा फायदा बेटा आइकॉनिक में, इसमें भी आप CA Sunil का कोड यूज करेंगे तो मिलेगा टेन परसेंट डिस्काउंट। तो बेटा वेट मत करिए, जल्दी जल्दी से अपने सब्सक्रिप्शन लीजिए और हमारे साथ अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए।
मैंने कहा चलो मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं रोटी बनाने का प्रोसेस। बताओ जी, रोटी बनाने के लिए सबसे पहला स्टेप क्या होता है? सर सबसे पहला स्टेप होता है मुझे कुछ इंग्रेडिएंट्स चाहिए होते हैं। तो मैंने कहा लो जी, आपने बोला और हमने मान लिया, तो मैं आपके लिए इंग्रेडिएंट्स लाया हूं। ये मेरा पहला इंग्रेडिएंट आटा। सबसे पहले मुझे आटा चाहिए, साथ साथ मुझे पानी चाहिए और मुझे एक यूटेंसिल या एक बर्तन चाहिए जिसमें मैं ये सब तीन चीजों को एक साथ मिलाऊंगा। बेटा मिलाऊंगा मतलब मैं इसके साथ करता हूं एक्चुअली तो बॉक्सिंग। आप देखते हो ना, ऐसे आपका एक बर्तन होता है जिसके अंदर आप आटा पानी सब डालते हो, फिर उसके साथ ऐसे ऐसे करके बॉक्सिंग करते हो, या इसको मैं सिंपल बोलता हूं, आप आटे को मिक्स करते हो, गूंदते हो, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं, राइट। हाँ सर, हम आटे को बॉक्सिंग करते हैं, आटे को गूंदते हैं। मैंने कहा फिर क्या स्टेप होता है? मैंने कहा अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेज होती है कि मेरे को इस यहां से, इस वाले प्रोसेस से या इस वाले स्टेप से मेरे पास गुंदा हुआ आटा आ गया। गुंदा आटा, लो जी मेरे पास गुंदा हुआ आटा मेरे पास मेरे सामने आ चुका है। हाँ सर ये बात भी समझ आ गई। मैंने कहा अब क्या करते हैं गुंदे हुए आटे के बाद? सर गुंदे हुए आटे के बाद हम इसके छोटे छोटे गोले बनाते हैं, राइट। हम इसके छोटे छोटे गोले बनाते हैं। आप इसको वो क्या बोलते हैं, पेड़े बोलते हैं, या जो भी आप वर्ड यूज करते हैं अपने यहाँ अपने घर पर, जो भी आप वर्ड यूज करते हैं डजंट मैटर बेटा, मेरा काम है आपको कॉन्सेप्ट समझाना। तो मैंने कहा लो जी हमारा नेक्स्ट स्टेप हो गया गुंदे आटे से छोटे छोटे गोले बनाना। लो जी मैं इसको ऐसे ही लिख देता हूं कि हमने छोटे गोले बना दिए। अब इसके बाद क्या करते हो सर? छोटे गोले बनाने के बाद हमारे पास आउटपुट आ चुका है। अब सर अब हम इसको बेलते हैं, we start rolling it on the chakla and all, उसको बेलते हैं ताकि वो फ्लैट हो जाए और राउंड राउंड बनाते हैं। मैंने कहा बिल्कुल सही कह रहे हो सर, हम इसको अब राउंड राउंड बनाते हैं। तो लो जी मेरा नेक्स्ट स्टेप यहां पर आता है जिसको मैं बोलता हूं बेलना। सो, अब हम हमारे जो छोटे छोटे गोले होते हैं उनको बेलते हैं, फ्लैट करते हैं। फ्लैट करने के बाद मैंने कहा भाई साहब अब ये जो गोल गोल जो भी आपके बने हैं इनसे जो रिजल्ट आया, अब आप इसको क्या करते हो, आप इसको गैस पर हीट करते हो। तो अगला प्रोसेस जो मेरा बन जाएगा वो बन जाएगा मेरे पास heating process. So this is now my next process called heating process. हमने अपने बेले हुए रोटी को, जो भी हमने गोल राउंड या नक्शा बनाया था, आपने किसी भी कंट्री का बनाया था, जो भी आपने बनाया था भाई, उसको अब आप हीट करोगे। अपने जो तवा है, जो भी आपका इक्विपमेंट है, आप उस पर उसको हीट करोगे। हीट करते ही फाइनली आपको आपका डिजायर्ड रिजल्ट या डिजायर्ड आउटपुट मिल जाता है रोटी, राइट।
तो देखो दोस्तों, ऐसी सिचुएशन जहां पर हमें कुछ सर्टेन स्टेप्स फॉलो करने हैं और वो स्टेप्स फॉलो कर कर हम अपना डिजायर्ड रिजल्ट या आउटपुट अचीव कर पाएंगे, ऐसे केसेस में हम Process Costing मेथड का यूज करते हैं। तो मैंने आपको सबसे पहला केस बताया। इसकी एक फीचर और देखे तो अगर क्या है सर, मैंने कहा देखो भाई, अगर मैं बात करूं बॉक्सिंग वाले प्रोसेस की, तो बॉक्सिंग वाले प्रोसेस का जो आउटपुट था, इसका आउटपुट क्या था, गुंदा हुआ आटा। बेटा ये अगले प्रोसेस का इनपुट बन गया। बिल्कुल सर, ये गुंदा हुआ आटा अगले प्रोसेस में गया तभी उसके छोटे छोटे गोले बनाए। फिर ये जो छोटे छोटे गोले हैं ये अगले का इनपुट बन गया जब हमने उसको बेलना शुरू करा। तो भाई इसका मतलब इस पूरे सिस्टम की एक खासियत है। क्या सर? मैंने कहा एक प्रोसेस का जो आउटपुट होता है वो नेक्स्ट प्रोसेस के लिए इनपुट का काम करता है। सबसे पहला पॉइंट यहां पर एक और सीखा। ये कब तक चलता है सर? ये तब तक चलता है जब तक मैं अपने फाइनल आउटपुट पर ना पहुंच जाऊं। Once we achieve the final output और the desired output, तो मेरा प्रोसेस वहां पर आकर कंप्लीट हो जाता है, तब मुझे और कुछ करने की जरूरत नहीं होती है, राइट? हाँ सर, ये बात भी समझ आती है। तो मैंने कहा लो जी, Process Costing या प्रोसेस वाले सिस्टम की मैंने आपको कुछ खासियतें बता दी कि ये सिस्टम कहां कहां लगता है, राइट? अब सर मुद्दा आता है हम इसमें करेंगे क्या, what is our role, इसका Costing से क्या कनेक्शन है। चलो Costing से कनेक्शन तो समझ आता है कि हमें ये फाइनल प्रोडक्ट की Cost निकालनी है या जो भी हम सर्विस दे रहे हैं उसकी Cost निकालनी है, बट सर हमें करना क्या है, actually what is to be done. तो मैंने कहा देखो अभी जो मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था बेटा, ये बहुत ही इजी सा एग्जांपल था, घर वाला एग्जांपल था, ताकि आपको बस मेथड का सिस्टम या पूरे चैप्टर का सिस्टम समझ आ जाए कि कहां कहां पर ये हम अप्लाई करते हैं, राइट। अब मैं आपसे बात करता हूं कि हमें इस टॉपिक में पढ़ना क्या है, what is our objective, या कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें इस पूरे सिस्टम में क्या-क्या करना होता है, राइट। मैंने कहा चलो जी, अब मैं आपके साथ एक और एग्जांपल शेयर करूंगा। हाँ सर आप करो। मैंने कहा रुको, पहले मैं इसको बंद कर दूं। हाँ मैं इसके ऊपर एक लाइन डाल देता हूं ताकि कंफ्यूजन ना हो जाए आप बच्चों को, ठीक है। हाँ सर चलो। मैंने कहा लो जी, अब मैं आपके साथ एक और सिस्टम या प्रोसेस को डिस्कस करता हूं। सर कौन सा? मैंने कहा सुनो, देखो दोस्तों, आपको पता है कि शुगर जो बनती है वो शुगर केन से बनती है। हाँ सर, शुगर शुगर केन से बनती है, ये तो हमें पता है। गन्ना किसानों का चीनी मिल वाले को देते हैं, हमने ये सुना है, न्यूज में भी बहुत बार आता है। तो दोस्तों आइए अब हम जरा डिस्कस करते हैं शुगर बनाने के प्रोसेस को। उस प्रोसेस से मैं आपको टेक्निकली समझाऊंगा कि हमें हमारे Process Costing में क्या पढ़ना है। हम पहले अपना ऑब्जेक्टिव डिसाइड कर लेंगे, what is the objective we have to go for. Once we are finalize the objective, then हम सीखेंगे उस ऑब्जेक्टिव को अचीव कैसे करना है, हमें उस तक पहुंचने के लिए क्या-क्या मेहनत आपके साथ करनी पड़ेगी, राइट। हाँ सर चलो स्टार्ट हो जाओ। मैंने कहा लो जी, तो मैं आपके साथ सबसे पहले डिस्कस करता हूं कि भाई हमारे को चाहिए क्या होता है शुगर केन, शुगर, अ, बनाने के लिए। तो मैंने कहा देखो भाई सबसे पहले तो मुझे चाहिए शुगर केन। मैंने कहा बिल्कुल ठीक बात है। तो लो जी, मैंने सबसे पहले अपना इनपुट लगाया जिसको मैंने मार्केट से परचेज करा और वो है शुगर केन। तो देखो अगर आपको पता है चीनी कैसे बनती है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता तो मेरे से सीख लो, मैं ये भी बता देता हूं। मैंने कहा देखो सबसे पहला स्टेप होता है जो भी शुगर केन आता है कंपनी उसको क्रश करती है, क्रशिंग करती है। क्रश करके जो हमारा फाइनल आउटपुट बनता है वो बनता है जूस। ये हमारी जूस की फॉर्म क्रिएट हो जाती है, शुगर केन का जूस हमारा रेडी हो जाता है। तो पहला स्टेप तो आपको समझ आ गया। मैंने कहा इसके बाद क्या होता है, मैंने कहा वो भी बताता हूं सर। इसके बाद, इसके बाद तो देखो बड़ा स्पेशल काम होता है सर। क्या? मैंने कहा कुछ और प्रोसेस होता है। ओके सर फिर क्या होता है? मैंने कहा बस भाई मुझे भी ज्यादा नहीं पता, बस मुझे पता है इसके बाद शुगर आ जाती है, काम खत्म। भाई मुझे भी नहीं पता ना, हम क्यों टेक्निकलिटी में जाएं, जो मेरे को समझाना है वो पहले प्रोसेस से ही मैं समझा दूंगा आपको सारा का सारा, so no need to worry, ठीक है। चल अब देखो Process Costing में हमें करना क्या होगा उस पर जरा फोकस करते हैं। देखो अब कंपनी चाहेगी कि भाई ये भी देखे कि मेरा हर process, each and every process सही काम कर रहा है या नहीं कर रहा। भाई ऐसा भी तो हो सकता है ना कोई प्रोसेस मेरा गड़बड़ कर रहा हो बीच में, किसी किसी प्रोसेस में हमें नुकसान हो रहा हो, ऐसा भी पॉसिबल है। हमें शुगर की कॉस्ट निकालनी है, this is one of the objective. ये तो पूरा ऑब्जेक्टिव क्लियर है कि हमें फाइनल प्रोडक्ट की कॉस्ट अपनी कैलकुलेट करनी ही है, बट उस फाइनल प्रोडक्ट तक पहुंचने के लिए बीच में कई सारी स्टेजेस है। तो अब हमें यह भी चेक करना पड़ेगा कि सर कहीं किसी स्टेज में कोई गड़बड़ तो नहीं हो रही, क्या ऐसा तो नहीं हो रहा कि भाई कोई हमारा प्रोसेस गड़बड़ कर रहा हो जिस वजह से हमारे फाइनल प्रोडक्ट की कॉस्ट में प्रॉब्लम आ रही हो। हाँ सर ये पॉसिबिलिटी है। तो मैंने कहा इन्हीं सब पॉसिबिलिटीज को इवैल्यूएट करने के लिए अब समझो हम क्या करेंगे। बेटा हम क्या करेंगे, जो भी हमारा आउटपुट आया, ध्यान से सुनना मैंने वर्ड्स क्या बोले, जो भी मेरा आउटपुट आया कहां से, प्रोसेस से, मैं इस आउटपुट की कंप्यूट कर लूंगा कॉस्ट। तो मैंने कहा cost per litre of juice. हमने देखा हम जो जूस बनाते हैं, whatever we are getting it out, हमने देखा हमारे जूस की कॉस्ट आ रही है लेट सपोज दस रुपए पर लीटर। ये मैंने एक ऑप्शन नंबर वन आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं। So let suppose this is option number one, ठीक है। ऑप्शन नंबर वन में बोला, मैंने कहा मेरे जूस की कॉस्ट आ रही है दस रुपए लीटर, जबकि मैंने देखा market price per litre of juice, market में जो जूस बिक रहा है वो भी दस रुपए का बिक रहा है। अब आप मुझे बताइए, सॉरी आप मुझे बताइए कि भाई हमारा प्रोसेस सही काम कर रहा है या नहीं कर रहा, आप मेरे को सोच के बताइए।
मैंने कहा हमारे जूस की कॉस्ट आ रही है दस रुपए, मार्केट में भी दस रुपए का बिक रहा है, तो आप बच्चे बताइए कि क्या हमारा प्रोसेस सही काम कर रहा है या नहीं कर रहा? सोचा आपने? चलो तो अब मैं आपको बताता हूं दोस्तों, आप में से कुछ बच्चे कहेंगे यस, कुछ बच्चे कहेंगे नो। तो मैंने कहा करेक्ट आंसर है नो सर। सर आप क्या बात कर रहे हो, हमें तो लगा था हमारा प्रोसेस बिल्कुल सही काम कर रहा है। मैंने कहा नहीं भाई साहब नहीं, सुनो, मैंने यहां वर्ड लिखा है मार्केट प्राइस। दोस्तों मार्केट प्राइस का मतलब क्या होता है? सर मार्केट प्राइस का मतलब है हमारा गुड्स जितने में मार्केट में बिकता है, it means it is the sale price. तो इसका मतलब सर ये वाले प्राइस में ये जो दस रुपए है इसमें दो एलिमेंट्स इंक्लूड होंगे सर, इसमें कॉस्ट भी होगा, साथ साथ इसमें प्रॉफिट का एलिमेंट भी होगा। बात तो आपकी ठीक है सर, क्योंकि दोस्तों ये मार्केट प्राइस है, मार्केट प्राइस मतलब जिस पर मैं मार्केट में सेल कर रहा हूं, सेल कर रहा हूं तो भाई इसमें कॉस्ट और प्रॉफिट दोनों के दोनों इंक्लूड है। तो मैंने कहा अब दोस्तों सुनो, मार्केट में जो लोग इसे बेच रहे हैं वो इसमें प्रॉफिट जोड़कर दस रुपए का बेच रहे हैं, जबकि मेरे पास तो दस रुपए इज द ओनली कॉस्ट। तो भाई इसका मतलब, इसका मतलब मेरा जो प्रोसेस है वो क्रशिंग वाला सही काम नहीं कर रहा। या तो मैं इसे ठीक कर लूं एक तरीका, या फिर, या फिर मैं मार्केट से जूस खरीद लूं, बल्क डील करूंगा तो मेरे को और सस्ता पड़ेगा। तो भाई दोनों ऑप्शन में कंपनी का फायदा है। बट ये सब पता कैसे चला, हाउ वी इवैल्यूएटेड दिस, ये सब पता चला जब हमें हमारी कॉस्ट पता चली, और वो भी किसकी, cost per litre of juice, यानी कि पर यूनिट ऑफ आउटपुट। जैसे ही मुझे मेरी पर यूनिट ऑफ आउटपुट की कॉस्ट पता चली तो मुझे पता चल गया कि भाई साहब मेरे पास जो जूस है वो, या मेरे पास जो प्रोसेस है वो सही से काम नहीं कर पा रहा है। There are more things to be done, अभी इसको ठीक करने की जरूरत है। पहले बात समझ आई दोस्तों, आई होप ये पॉइंट समझ आया। अब मैं इसी के साथ साथ एक और केस आपके साथ लेता हूं। लेट सपोज मैं ऑप्शन नंबर टू लेता हूं, ध्यान से सुनना, ऑप्शन नंबर टू मैं यहां पर लेना, ऑप्शन नंबर टू मान लेते हैं हमारे जूस की कॉस्ट तो है दस रुपए, बट मार्केट में जो ये बिक रहा है वो बिक रहा है बीस रुपए लीटर के हिसाब से। सोचो जरा आप, भाई मेरी कॉस्ट आ रही है दस रुपए जबकि मार्केट में ये बीस रुपए का बिक रहा है। तो पहली बात इससे मुझे ये तो समझ में आ गया कि भाई मेरा प्रोसेस सही काम कर रहा है, बहुत बढ़िया काम कर रहा है। बट दोस्तों एक और पॉइंट है, क्या सर? मैंने कहा दोस्तों एक बात बताओ, दस रुपए की चीज मार्केट में बीस रुपए की बिक रही है, इसका मतलब सर हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट मार्जिन है।
तो बताओ क्या कंपनी ऐसा कर सकती है कि भाई कंपनी कुछ जूस तो आगे प्रोसेस में भेज देगी जिससे वो चीनी बना लेगी, बट यहां पर जो मेरे प्रोडक्ट का मार्जिन है it's a hundred percent margin, तो हम ये भी तो कोशिश कर सकते हैं कुछ जूस को हम एज it is बेच दें, हम जूस को ही उठा के बेच दें, हम उसको आगे भेजेंगे ही नहीं क्योंकि हमें जूस बनाने में बहुत ज्यादा प्रॉफिट हो रहा है। तो ये भी, ये भी पॉसिबिलिटी है। हाँ सर पॉसिबिलिटी तो है भाई, कंपनी कहेगी भाई मेरे को जितना शुगर में प्रॉफिट नहीं होता उससे ज्यादा तो जूस में हो रहा है, तो बेटर है मैं तो जूस को भी बनाना, मैं क्रशिंग वाले प्रोसेस को फुल यूटिलाइजेशन पे लेके जाते हैं, जितना मैक्सिमम जूस निकाल सकते हैं उतना करते हैं, जो चाहिए शुगर बनाने में उसको वहां भेज देंगे, बाकी का जो एक्स्ट्रा है या कुछ ज्यादा जो भी होगा हम उसको मार्केट में पैक करके भेज देते हैं, तो वहां से भी कंपनी को ज्यादा से ज्यादा मुनाफा होगा, प्रॉफिट होगा। बात तो आपकी ठीक है सर। तो बेटा ये जो है ऑप्शन वन और ऑप्शन टू, ये मैंने आपके सामने दो केसेस रखे हैं कि आपको चीजें समझ में आए। अब आप मुझे बताओ ये सब पता कैसे चला, how we analysed कि मेरे को ऑप्शन वन, ऑप्शन टू या किस पे जाना है। तो सर बड़ा सिंपल सा आंसर है मेरी बात का। सर देखो मेरे को कैसे पता चला ऑप्शन वन जाना या ऑप्शन टू, इसका एक सिंपल सा लॉजिक है। मुझे सबसे पहले पता होना चाहिए मेरा जो प्रोसेस है उससे जो आउटपुट जनरेट हो रहा है उस आउटपुट की कॉस्ट कितनी है, what is the cost per unit of output being generated, जो भी हम आउटपुट जनरेट कर रहे हैं उसकी कॉस्ट कितनी है। एक बार अगर वो कॉस्ट पता चल गई तो दोस्तों बस फिर हमारा काम आसान है, फिर कोई दिक्कत नहीं है, there is nothing to be worry, right. बात तो आपकी ठीक है सर। मैंने कहा देखो दोस्तों अगर आपको मेरी बात यहां तक ठीक लगती है तो बस आपको समझ में आ गया व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव. तो दोस्तों पूरे चैप्टर का हमारे पास ऑब्जेक्टिव एक ही होगा, क्या सर? मैंने कहा हमें हमारे हर प्रोसेस की, मेरे वर्ड ध्यान से सुनना, हर प्रोसेस की जो भी आउटपुट आ रहा है उसकी कॉस्ट निकालनी पड़ेगी पर यूनिट ऑफ आउटपुट। क्यों सर? ताकि हम हर प्रोसेस के लिए ये इवैल्यूएशन सिस्टम ला सकें कि भाई कौन से प्रोसेस में कितना फायदा है, कौन से प्रोसेस में कितना नुकसान हो रहा है, या कौन सा प्रोसेस सही से काम कर रहा है और सही से काम नहीं कर रहा। तो प्राइमरीली मेरा ऑब्जेक्टिव होगा Process Costing का कि जो भी आउटपुट एक प्रोसेस से जनरेट हो रहा है उसकी cost per unit of output को इवैल्यूएट करना या कंप्यूट करना, राइट दोस्तों। तो ये है हमारे पास Process Costing का मीनिंग और ऑब्जेक्टिव। तो मैंने अभी आपके साथ जितना भी पढ़ाया सिर्फ आपको यह समझाया कि Process Costing में हमें करना क्या है और क्यों करना है। सबसे इंपॉर्टेंट है क्यों करना है, that is the main point, right.